हेलो दोस्तों, ये है Yamaha MT 125 जो कि इंटरनेशनल मार्केट में पहले से ही अवेलेबल है और अब काफ़ी जल्दी इंडिया में भी लॉन्च होने वाली है। और दोस्तों, कितना प्राइस होगा इस बाइक का, कब तक ये इंडिया में आएगी, ये सारी डिटेल आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को बिना स्किप करे एंड तक देखना ताकि आप इस बाइक के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना कर पाएँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों, वैसे तो MT सीरीज की काफ़ी सारी बाइक्स इंटरनेशनल मार्केट में अवेलेबल है, पर इंडिया में अभी तक MT सीरीज की एक ही बाइक मिलती है जो है MT 15 और 125 सीसी सेगमेंट में काफ़ी स्पोर्टी लुक और डिज़ाइन इस बाइक में मिलता है। पर काफ़ी लोग ऐसे हैं जो इसकी लुक्स और डिज़ाइन की वजह से इसको पसंद तो करते हैं, लेकिन ये बाइक थोड़ी ओवर प्राइस्ड लगती है, जिसकी वजह से लोग इसे ले नहीं पाते हैं। और यही रीज़न है कि MT सीरीज़ की सेल्स भी पिछले कुछ महीनों में ज़्यादा अच्छी नहीं रही है। पर MT-15 के फैंस जो कि इसके प्राइस की वजह से इस बाइक को नहीं ले रहे थे, उनके लिए ये काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ है, क्योंकि अब यामा अपनी MT 125 को इंडिया में लॉन्च करने वाली है। और इस बाइक की लुक्स और डिज़ाइन बिल्कुल सेम MT-15 के जैसा होगा, बस जो थोड़ी सी परफॉर्मेंस है ये इसमें कम मिलेगी, क्योंकि MT 125 में 125 सीसी का single cylinder four stroke four valve liquid cooled FI BS six engine मिलेगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 14.7 एचपी की और टॉर्क जनरेट करता है 11.5 Nm का, और सिक्स स्पीड गियर बॉक्स इस बाइक में मिलेगा। बाकी सारे फीचर्स इसमें सेम मिलेंगे, जैसे कि single LED projector headlamps, LED DRLs, LED tail light और जो बॉडी ग्राफिक्स है ये भी बिल्कुल सेम MT-15 के जैसे इसमें मिलेंगे। दोस्तों, टायर सेक्शन की बात करें तो फ्रंट में 100 बाई 80 का 17 इंच का ट्यूबलेस टायर, रियर में 140 बाई 70 का 17 इंच का ट्यूबलेस टायर इसमें मिलेगा और काफी अच्छी इसमें ब्रेकिंग भी मिलेगी। फ्रंट में 260 mm का डिस्क ब्रेक और रियर में 230 mm का डिस्क ब्रेक MT 125 में मिलेगा। और अगर बात करें इसके मीटर कंसोल की तो ये भी बिल्कुल सेम MT-15 के जैसा ही मिलेगा, यानी कि फुली डिजिटल मीटर कंसोल इसमें मिलेगा, जिसमें speedometer, tachometer, trip meter, odometer जैसी सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी, लेकिन इसमें ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का फीचर नहीं मिलेगा। और दोस्तों, जब ये बाइक इंडिया में लॉन्च होगी तो इसमें एक और छोटी सी कमी देखने को मिलेगी, और वो ये है कि MT 125 में ABS नहीं मिलेगा, क्योंकि अगर इस बाइक में यामा ABS दे देती है तो इसका प्राइस बढ़ जाएगा और फिर ये बाइक वैल्यू फॉर मनी नहीं रहेगी। और इसके सस्पेंशन की बात करें तो जो पहले MT-15 में सस्पेंशन आते थे फ्रंट में टेलीस्कोपिक फोर्क, वही सेम MT 125 में सस्पेंशन मिलेंगे फ्रंट में, और इसके रियर में एडजस्टेबल मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेंगे, जो कि काफी कंफर्टेबल सस्पेंशन है और ज्यादातर 125 सीसी की बाइक्स में यही सस्पेंशन मिलते हैं। वहीं बात करें इसके प्राइस की तो Yamaha MT 125 का एक्स शोरूम प्राइस एक लाख पच्चीस हजार रुपए से स्टार्ट हो सकता है। तो दोस्तों, ये थे सारे अपडेट्स Yamaha MT 125 के बारे में। अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि आपको बाइक्स के और कार के new updates मिलते रहें। और वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.